शास्त्रों में नित्य क्रिया के लिए समय निर्धारित किया गया है। आपको कब सोना चाहिए, कब जगना चाहिए और उसके वैज्ञानिक आधार भी हैं। तो सुबह कितने बजे नहाने से आपके जीवन में धन लाभ होगा और कब नहाने से जीवन में सकारात्मक ऊर्जाएँ आएँगी? देखिए, सुबह सुबह सूरज निकलने से पहले यानी सुबह चार से पाँच बजे के बीच अगर आप स्नान करते हैं तो यह सर्वोत्तम होता है। वैसे तो बहुत सारी महिलाएँ थोड़ी लेट से नहाती हैं क्योंकि बहुत सारे काम होते हैं, टाइम ही नहीं है। क्या आपको पता है, सुबह चार से पाँच के बीच स्नान करने से घर में सुख शांति समृद्धि आती है और विद्या बल आरोग्य चेतना का वरदान मिलता है। अगर आप सुबह पाँच से छः बजे के बाद बीच नहाती हैं, स्नान करती हैं, तो इस स्नान को देव स्नान कहते हैं। और इस बीच स्नान करने वाली जो महिलाएँ हैं, जीवन में खूब सारा मान सम्मान, यश, धन, वैभव, सुख, शांति, संतुष्टि सब कुछ से भरी पूरी रहती हैं। तो देव स्नान सुबह पाँच से छः बजे के बीच अगर आप नहाते हैं तो। मानव स्नान किसे कहते हैं? सुबह छः बजे से आठ बजे के बीच अगर आप स्नान करते हैं तो इसको हम कहते हैं मानव स्नान। और इस समय स्नान करने से आपको हर कार्य में सफलता मिलती है, आपका भाग्य साथ देता है, आपके कर्मों की लिस्ट बड़ा पॉजिटिव तरीके से लंबी होती जाती है, घर परिवार में एकता बनी रहती है। लेकिन अगर आप सुबह आठ बजे के बाद स्नान करते हैं तब तब ये स्नान जिसको हम सबसे बुरा स्नान कह सकते हैं, क्योंकि इसको राक्षस स्नान कहते हैं, राक्षसी स्नान। किसी भी मानव को आठ बजे के बाद स्नान नहीं करना चाहिए। और ये हमारा हिंदू धर्मशास्त्र कहता है कि स्नान अगर आप लेट से करती हैं, रोज़ रोज़ करने लगी, एक दिन दो दिन देर हो गया तो कोई बात नहीं, तो घर में दरिद्रता आती है, हानि होता है, क्लेश होता है, धन बहुत खर्च होते हैं, परेशानी आती है, तमाम तरह के मानसिक टेंशन बढ़ते हैं। तो उम्मीद है आप समझ चुकी होंगी कि सबसे सर्वोत्तम स्नान कब किया जाना चाहिए। कई बार क्या होता है, रात में भी गर्मी है का मौसम है, शाम में स्नान हो गया। क्या आपको पता है कि शाम में स्नान एक दिन कर लिए, दो दिन कर लिए ठीक है, लेकिन रोज़ रोज़ नहीं करना चाहिए, वरना धन की देवी लक्ष्मी रूठ जाएँगी। खासकर जो महिलाएँ हैं, ऐसा नहीं, किसी को भी शाम के समय स्नान करने से बचना चाहिए। आप हाथ पैर धो के कपड़े चेंज कर सकते हैं, पर संभल के। अब बहुत ज़्यादा आप गंदे हो चुके हैं, बहुत सारे काम किए हैं, तो आप स्नान करती हैं तो वो अलग चीज़ है, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि शास्त्रों में बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है। वैसे तो जब आप नहाती हैं सर से भी नहा सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। गुरुवार के दिन सर से मत नहाइएगा। धन्यवाद।